दोस्तों, आज हम बात करेंगे हाल ही में रिलीज हुई फिल्म Guntur Kaaram की, जिसमें महेश बाबू ने अहम भूमिका निभाई है। यह फिल्म आपको जरूर पसंद आएगी, इसलिए कृपया वीडियो को लाइक करें। चलिए कहानी की ओर बढ़ते हैं। फिल्म की शुरुआत में हमें सत्यम की पारिवारिक जीवनशैली का एक झलक मिलता है, जो एक बड़े मिर्ची सप्लाई बिजनेस में है। सत्यम का परिवार काफी बड़ा है और वे सभी खुशहाली से जी रहे हैं। एक दिन लेनिन नामक गुंडा अपने भाई मार्क्सस के साथ सत्यम के गोडाउन में बड़ा धमाकेदार हमला करता है, जिससे सत्यम का सारा माल नष्ट हो जाता है। सत्यम जिज्ञासा से भरा अपने जीजा के साथ गोडाउन पहुंचता है और वहां लड़ाई शुरू होती है। इस संघर्ष के दौरान सत्यम का जीजा गुस्से में होकर लेनिन को गला काट देता है, जिससे सब हैरान हो जाते हैं। सत्यम की पत्नी वसुंधरा अपने बेटे रमना के साथ इस हादसे को देखती है और उसकी ओर बढ़ती है। इसके बाद एक बड़े धमाके के कारण रमना की आंख में चोट लग जाती है। फिर से सीन बदलता है और हमें दिखाया जाता है कि सत्यम को 12 साल की सजा सुनाई जाती है, जबकि लेनिन के जीजा को मार दिया गया था। इसके बाद हम देखते हैं कि वसुंधरा अपने पिताजी वेंकट स्वामी के पास वापस गई है और वह वसुंधरा को नारायण नामक नेता से शादी करने का सृजनहार बताता है, जिससे उनका एक और बेटा होता है। इस परिस्थिति के कुछ सालों बाद हम वेंकट स्वामी को देखते हैं, जो अब काफी बड़े मंत्री बन चुके हैं। एक दिन वेंकट स्वामी के पास लॉयर पानी आता है और उसको बताता है कि इस बार लॉ मिनिस्ट्री उसे मिलनी चाहिए। इस पर वेंकट स्वामी बताते हैं कि लॉ मिनिस्ट्री की पदवी उनकी बेटी वसुंधरा को मिलेगी। इसके बाद वसुंधरा लॉ मिनिस्ट्री की शपथ लेती है और फिर तेज धमाकों के साथ कहानी का एक नया मोड़ शुरू होता है। यह रही Guntur Kaaram की कुछ कहानी, जो अगले सीन की तरफ बढ़ने वाली है। रमणा वेंकट स्वामी का पोता है, लेकिन उन्हें उसके सभी रिश्तों से मुकाबला करने के लिए पेपर पर हस्ताक्षर करवाना चाहते हैं, ताकि रमणा को उनकी संपत्ति और धन का कोई हिस्सा नहीं मिले और इसके बजाय सब कुछ उनके दूसरे पोते गोपाल को मिले, जो वसुंधरा की दूसरी शादी से है और जो अब उसे सभी संपत्ति को देना चाहते हैं। फिर वेंकट स्वामी रमणा को मैसेज करते हैं कि उसकी माँ वसुंधरा उससे मिलने बुला रही है, ताकि रमणा से पेपर पर हस्ताक्षर करवा लें और उनके सभी रिश्ते समाप्त हो जाएं। जैसे ही यह खबर रमणा तक पहुंचती है, वह अपनी माँ से मिलने के लिए निकलता है, ताकि वह उससे पूछ सके कि वह बचपन में उसको छोड़कर क्यों चली गई थी।
रमणा अपनी माँ से मिलने पहुंचता है, जिन्हें उसने एक बार भी मिला नहीं था। फिर रमणा वेंकट स्वामी के पार्टी ऑफिस में पहुंचता है, जहां उसे पेपर में हस्ताक्षर करवा लेने का आदान प्रदान है। पानी जो रमणा के साथ है, उसे बताता है कि वह यहाँ पर पेपर पर हस्ताक्षर करने के लिए बुलाया गया है, पर रमणा यही पूछता है कि रिश्ता समाप्त करने के लिए कौन सा पेपर साइन करना है। तब रमणा कहता है कि अगर उसको एक बार अपनी माँ वसुंधरा से मिला दिया जाए तो वह किसी भी पेपर पर हस्ताक्षर कर देगा। फिर रमणा पेपर में साइन कर देता है, लेकिन पानी जब वह पेपर वेंकट स्वामी के पास लेकर जाता है तो देखता है कि रमणा ने सिर्फ हस्ताक्षर नहीं किया है, बल्कि उसने पेपर पर वेंकट स्वामी के लिए कुछ लिखा है। उसमें यह लिखा है कि तुझे खेलना ही है तो चल खेलते हैं बुड्ढे। और यहाँ रमणा का कहना था कि वह अपनी माँ से मिले बिना किसी भी पेपर पर हस्ताक्षर नहीं करेगा। फिर रमणा वहां से जाते हुए वेंकट स्वामी के पार्टी ऑफिस की सभी तैयारी को पूरी तरह बर्बाद कर देता है और उसका बड़ा पोस्टर भी गिरा देता है। अब रमणा घर पहुंचता है, जहां उसकी बुआ और बहन उसे खाना खिलाती है और वह बताता है कि वह अपनी माँ से मिलने गया था, पर मैंने साइन नहीं किया क्योंकि उन्होंने मुझे मेरी माँ से मिलने ही नहीं दिया। इसके बाद हम देखते हैं कि रमणा के पापा सत्यम जब से जेल से छूटे हैं तब से वह पूरा दिन बस एक कमरे में ही बैठे रहते हैं और खिड़की से निहारते हैं। कुछ दिनों बाद रमणा को वेंकट स्वामी उनके घर बुलाते हैं, लेकिन रमणा अपने परिवार वालों को जाने से मना करता है और रात को बैठकर दारू पीता है। तब सत्यन रमणा को समझाते हैं कि तेरी माँ बुला रही है तो तुझे जाना चाहिए, जिसके बाद रमणा दोबारा अपनी माँ से मिलने के लिए निकलता है। वहाँ रमणा अपनी माँ के घर जाने से पहले पानी अंकल के घर जाता है, क्योंकि वही रमणा को उसकी माँ के घर ले जाने वाले थे। तब पानी के घर में रमणा को उसकी बेटी दिखती है, जो कि काफी खूबसूरत है और जिसका नाम अमुका है, जिसे सभी लोग प्यार से अम्मू बुलाते हैं। रमणा ने अम्मू को उस तबस्सुम से देखते ही अपने दिल को खो बैठा और अम्मू भी रमणा की व्यक्तिगतता से प्रभावित हो जाती है। ये दोनों एक दूसरे की तरफ आकर्षित रहते हैं और इस समय पानी रमा को उसकी माँ के घर ले जाता है। यह घर काफी बड़ा और आलीशान था। अब रमणा अपने नाना वेंकट स्वामी के सामने पूरी तरह से बैठ जाता है, जहां उसे वसुंधरा के दूसरे पति नारायण और सौतेले भाई गोपाल से मिलता है। तब रमणा उसके नाना की अपमानित करता है और कहता है कि वह अपनी माँ से अलग होने के लिए पेपर पर हस्ताक्षर नहीं करेगा, क्योंकि ऑटोग्राफ वह सिर्फ अपने फैंस को देता है। इसके बाद रमणा वहां से चला जाता है और बाहर जाते हुए उसकी माँ उसको ऊपर से देखती है, लेकिन रमना उसे भी देखकर वहां से चली जाती है। फिर वेंकट स्वामी पानी के साथ कार में रमना को बताते हैं कि उन्होंने वसुंधरा को उससे अलग करने का कारण बताया है और इसका कारण है कि वे वसुंधरा के दूसरे बेटे गोपाल को एमपी बनाना चाहते थे। अगर रमना उनका बेटा रहेगा तो ऑपोजिशन पार्टी गोपाल को एमपी बनने नहीं देगी। इसके बाद रमना जब अपने गोडाउन में काम कर रहा था, तब बालू और अम्मू रमना के पास आते हैं ताकि वह रमना से हस्ताक्षर करवा सके। अम्मू के पिताजी पानी को पता था कि रमना अम्मू से प्यार करता है, इसलिए वे शायद उसके प्यार में गिरकर हस्ताक्षर कर देंगे, लेकिन रमना बालू को चाटा मारकर वहां से चला जाता है। फिर घर लौटकर रमना देखता है कि उसके एक भाई ने एक आदमी को बांध लिया है क्योंकि वह उनके साथ धोखा कर रहा था। इसके बाद रमना जमुना सीधे मार्क्सस के पास जाता है, जो उसके पापा सत्यम का दुश्मन था, और उसने अपने आदमी को भेजकर रमना के मिर्ची के व्यापार को खराब करने का कोशिश की थी। रमना अम्मू और बालू के साथ मिलकर मार्क्सस के आदमियों को खूब पीटता है, जिससे उनके सारे लोग पीछे हट जाते हैं। फिर मार्क्सस डर के मारे बोलता है कि उसका आदमी कहाँ है जिसको उसने पकड़ा था, क्योंकि उसके घर वाले उसे ढूंढ रहे थे। तभी रमना उनकी गाड़ी पर बीड़ी फेंकता है और गाड़ी ब्लास्ट हो जाती है। उसके बाद रमना के घर आकर बालू और अम्मू आकर वहां रहने के लिए कहते हैं और रमना मान जाता है कि हाँ ठीक है, रह लेना। अब धीरे धीरे अम्मू और रमना के बीच बातें शुरू होती हैं और इसी बीच वसुंधरा को हरिदास नामक गुंडा धमका आता है, लेकिन वसुंधरा ने उसे बेमिसाल जवाब दिया और मुंह बंद करा दिया। उसके बाद वेंकट स्वामी अपनी बेटी से कहते हैं कि वह इन गुंडों के उत्पन्न की हुई कठिनाइयों से दूर रहे। इस पर वसुंधरा कहती है कि वह सिर्फ अपना काम कर रही है। उसके बाद वेंकट स्वामी पानी से पूछते हैं कि क्या रमना ने पेपर पर साइन किया है, लेकिन पानी इसे स्वीकार नहीं करता, जिससे वेंकट स्वामी को उस पर क्रोध आता है। अगले सीन में अम्मू बालू के साथ रमना से गोडाउन पर मिलती है, जहां रमना और अम्मू एक साथ डांस करके आनंद लेते हैं। फिर दूसरे दिन इन दोनों को देखकर लगता है कि रमना को उस पेपर पर साइन करवाने में कठिनाई हो रही थी, लेकिन जब वे गाड़ी से निकल रहे थे तो मार्क्स के बाई का पुतला टूट जाता है और उसके बाद मार्क्स के लोग अम्मू की गाड़ी पर हमला करने लगते हैं। तभी रमना का एक आदमी फोन करके बताता है और रमना आकर मार्क्स के लोगों को पीटकर अम्मू को बचा लेता है। अब अम्मू भी रमना के प्रेम में पड़ जाती है और वे दोनों बहुत सारी जगह घूमते हैं और एक दूसरे से प्रेम करने लगते हैं।
फिर कुछ दिनों बाद रमणा अम्मू को अपने घर छोड़ देता है, लेकिन पानी पुलिस में झूठी शिकायत करके रमणा को पकड़ने का आदान प्रदान करता है। इसके पश्चात पुलिस अफसर रमणा को पकड़कर पुलिस स्टेशन ले जाते हैं और एक पुलिस अफसर रमणा को धमकियां देता है, लेकिन रमणा हंसता रहता है और पुलिस अफसर को हंसी में डालता है। बाद में बालू रमणा उसे छोड़ता है और रमणा गुस्से में बालू के साथ अपने नाना व्यंकट स्वामी के पास जाता है और कहता है कि उसने उसके खिलाफ झूठी शिकायत की थी, जिस पर वह पानी से उस शिकायत को पढ़ने के लिए कहता है। फिर जो कुछ उस शिकायत में लिखा गया था वह घर की सभी चीजों को तोड़ देने के साथ साथ बर्बाद कर देता है और इसे देखकर उसकी मां वसुंधरा रमणा को आलोचना करती है। फिर वह वेंकट स्वामी से कहती है कि रमणा को जो भी चाहिए वह दे दो और पेपर पर साइन करवा लो, जिस पर रमणा अब गुस्से में पेपर पर साइन कर देता है और इसके अनुसार अब रमणा विधिक रूप से अलग हो गया है। अब रमणा बाहर आता है और अम्मू बताती है कि उसने उसके घर पेपर पर साइन करवाने आई थी, जिससे रमणा अम्मू से नाराज होकर वहां से चला जाता है। इसके पश्चात रमणा के पास काटा मधु नामक एक नेता आता है जो वेंकट स्वामी के खिलाफ था और वह रमणा को उसकी पार्टी से हटाकर वेंकट स्वामी के दूसरे पोते गोपाल को हराना चाहता था, लेकिन रमणा इसे सुनकर काटा मधु को ठीक से पिटता है, जिसके कारण वह रमणा के पैरों में गिरकर माफी मांगता है। फिर अगले सीन में हम देखते हैं कि काटा मधु मीडिया में वेंकट स्वामी की पार्टी का नाम बदनाम कर रहा है और उसके पास रमणा की मां के साथ एक तस्वीर है, जिसे दिखाकर वह कहता है कि वह रमणा को उसकी पार्टी से हटाएगा। अब वेंकट स्वामी यह समाचार देख लेते हैं और रमणा को चुनाव में खड़ा होने से रोकने के लिए पुलिस को उसके पीछे भेजते हैं ताकि सारी शक्ति उन पर ही रहे। अब रमणा के घर पुलिस बल आ जाती है और रमणा के घरवाले पुलिस को हंसी में लेते हैं, जिससे एक पुलिस अफसर गुस्से में रमणा के एक आदमी पर हाथ उठा देता है और वहां गुस्से में रमणा के कई लोग पुलिस को ही पकड़ लेते हैं, जिससे डर के पुलिस वाले वहां से चले जाते हैं। तब रमणा के पापा सत्यम वहां आते हैं और पुलिस अफसर सत्यम को बताता है कि रमणा ने वेंकट स्वामी के घर में तोड़फोड़ की है, इसलिए वह उसे गिरफ्तार करने आए हैं, लेकिन उनका बस नहीं चलता और उन्हें चुपचाप लौटना पड़ता है।
इसके बाद एक बहस सत्यम और रमना के बीच शुरू होती है, जिसमें रमना अपने पिताजी से अपनी माँ के बारे में बात करता है। सुनकर रमना के पिताजी सच बताते हैं कि रमना की माँ वसुंधरा ने उसे सिर्फ रमना के लिए ही छोड़ा था। वह बताते हैं कि मूवी की शुरुआत में गोदाम में हादसा हुआ था, तब सत्यम अपने जीजा को जेल से बाहर निकालना चाहता था और उसी समय वसुंधरा उसके बेटे रमना की आंख का इलाज करवाना चाहती थी, इसलिए उनके बीच लड़ाई हुई और वह गुस्से में घर छोड़कर चली गई। वसुंधरा को पता चला कि रमना की एक आंख सही नहीं हो सकती और उसने गुस्से में सत्यम को कोर्ट में लेनिन का कातिल बताया, जिससे सत्यम को जेल हो गई। इसके पश्चात सत्यम बताता है कि उसके बाद वसुंधरा अपने बेटे रमना को लेने नहीं आई और इस पर रमना को वसुंधरा से कई सवाल करने की आवश्यकता है, पर वह वेंकट स्वामी से जगह में फंस गया है। इस पर रमना भी गुस्से में हाथ से चला जाता है। साथ ही अम्मू भी रमना से दूर है, जिससे ये दोनों उदास है। थोड़े दिनों बाद रमना को पुलिस फिर से पकड़ कर ले जाती है, जिसमें व्यंकट स्वामी का हाथ होता है। इसके बाद पुलिस रमना को बापजी नामक गुंडे के पास ले जाती है, जहां बापजी अपने आदमियों को रमना को मारने भेजता है। लेकिन जब बापजी रमना पर गोली चलाता है तो रमना को पता चलता है कि बापजी एक बंदा है जो बस चश्मा लगाकर सभी को डराता है। रमना बापजी को लेकर वेंकट स्वामी के पास जाता है और वहां उच्छेदक की सारी गाड़ियों को उड़ा देता है, ताकि उन्हें समझ में आ जाए कि रमना भी कोई छोटी मोटी चीज नहीं है। इसके बाद रमना व्यंकट स्वामी को बताता है कि उसकी मां की असलियता को जानकर वह वापस लाना था, जिसके लिए उसने पूरी योजना बनाई थी। व्यंकट स्वामी तब पानी से बात करने चले जाते हैं और मूवी की सच्चाई सामने आती है। वह बताता है कि उसकी बेटी ने सत्यम से शादी की थी, जो कि एक इंटरकास्ट मैरिज थी। इस कारण पब्लिक के सभी वोट अपोजिशन पार्टी को मिले और वेंकट स्वामी इलेक्शन हार गए। इसके बाद वेंकट स्वामी ने इलेक्शन जीतने के लिए अपनी बेटी को वापस लाने की योजना बनाई थी। इसके लिए उसने सत्यम के गोडाउन में आग लगवाई और उसकी बेटी को हमेशा के लिए ले आया। इसके बाद उसने अगले इलेक्शन को जीता और पावर में आए। अब हम देखते हैं कि रमना हरिदास के अड्डे पर जाता है और पहले चाय पीता है।
फिर अंदर जाकर हरिदास के आदमी को बहुत मारता है और तब जाकर रमना को पता चलता है कि वह आदमी जो बाहर चाय दे रहा था वास्तविक हरिदास है। फिर हरिदास रमना को बताता है कि उसकी लड़ाई वेंकट स्वामी के साथ है और उसने उसकी मां के एक्सीडेंट को नहीं करवाया था। फिर अगले सीन में हम देखते हैं कि वेंकट स्वामी सभी लोगों के बीच से होता हुआ अपने पोते के पास जाता है, क्योंकि आज वह गोपाल को एमपी पद के लिए लोगों के सामने खड़ा करने वाला था। पर जब उसे देखता है कि गोपाल दारू पीकर वहां पड़ा है तो वेंकट स्वामी गुस्से में उसको खूब मारता है, क्योंकि उसने ही गोपाल को दारू पिलाई थी। तब वहां नारायण कहता है कि गोपाल तुम्हारा पोता नहीं है। यह सुनकर वेंकट स्वामी की दुनिया हिल जाती है। दरअसल वसुंधरा कभी भी नारायण के साथ पत्नी की तरह रही नहीं और जब उसके पापा ने उसे बच्चा करने के लिए कहा तो वह विदेश में एक साल रही और वहीं से एक बच्चा ले आई, जिससे उसके पापा को तो यही लगा कि यह वसुंधरा का बेटा है। मतलब कि वसुंधरा इतने सालों से अपने पापा को ही उल्लू बना रही थी ताकि वह उसके बेटे रमना को कुछ करे ना। साथ ही वसुंधरा चाहकर भी रमना से नहीं मिल पाती थी कि कहीं वेंकट स्वामी उसे मरवा ना दे। अब ये सारी बातें रमना भी वहां आकर सुन लेता है और उसको पूरी सच्चाई पता चल जाती है। फिर रमना अपने नाना से पूछता है कि उसने अपनी बेटी का एक्सीडेंट क्यों करवाया। तब वेंकट स्वामी बातें घुमाते हुए कहता है कि मैंने नहीं, मेरे दुश्मनों ने करवाया होगा, जिस पर रमना उसके सारे दुश्मनों को वहीं ले आता है, पर किसी ने भी यह काम नहीं करवाया था। फिर वसुंधरा आकर बोलती है कि उसके पापा ने सर्वे करवाया था कि अगर किसी नेता की बेटी मरती है तो जनता उसी की पार्टी को जीता द है। मतलब कि वेंकट स्वामी ने ही वसुंधरा का एक्सीडेंट करवाया था ताकि उसकी पार्टी इस बार भी जीत पाए। फिर वसुंधरा रमना को सारा सच बता बताती है कि उसने यह सब क्यों किया था, जिसके बाद उनके बीच की सारी गलतफहमी खत्म हो जाती है और रमणा अपनी माँ के साथ उसके घर चला आता है और अपने नाना से हमेशा के लिए रिश्ता तोड़ देता है। अब इसके बाद वसुंधरा को घर में देखकर उसका पूरा परिवार खुश हो जाता है और यह मूवी यहीं पर समाप्त होती है।